सलाम आलेकूं नमस्ते दोस्तों उमीद करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे सुबा का 6 बज गया है यहाँ पर हम उठ गये हैं आज का बोलोगीन में हम क्या क्या करेंगे आप लोग के पास सेर करेंगे अगर मेरे बोलोगीन चेनल आप लोग का पसंद है तो लाइक सेर और स दिखाते हैं किस तरह बर्नर का आच आता है देखे किस तरह आ रहा है कहीं अगदम नहीं आ रहा है कहीं ज्यादा आ रहा है इसमें बहुत ज्यादा घेस खर्च हो जाता है कैसे ज्यादा खतम होता है और कैसे कम खतम होगा वह हम दिखाएंगे आगे अब यहाँ पर हम इध गरम कर रहे हैं तब तक यहां पर हम वील सरप लिए हैं आप कोई भी सरप ले सकते हैं घर में जो इस्तमाल करते हैं वही वाला है है जो जाएल उसमें अगय के वहीं हम डालेंगे खीअा का ऑड़ जाथ हों आप लोग के पस हम share करेंगे जरूर मेरा बॉलोग चैनल का टिपस आप लोग का पसंद आएगा पसंद आएगा तो लाइक शेर और सस्क्राइब जरूर कीजिएगा अब यहाँ पर हम गरम पाने जो किये हैं उसको हम डालेंगे जितना हम सह सकेंगे हाथ में उतना ही हम गरम क गिसेंगे उसी में ही साफ हो जाएगा बहुत ही अच्छी तरह से साफ हो जाएगा बहुत ही आसानी से साफ हो जाता है इसमें हम कुछ ने डाले हैं कोई खास चीज़ां ने डाले हैं जो हम घर में इस्तमाल करते सरफ वही वाला सरफ से हम दोके दिखाते हैं आप लोग को और बहुत ही अच्छा साफ होता है आगी दिखाएंगे और हम घेस का किस तरह कम खर्चा होगा अब यहां पर हम सब बर्णर को भी हटा लिए हैं अब यहां पर हम जो सरब पानी हैं गरम पानी ठोड़ा सा ज़ो बक्या था वह भी हम डाल दिये और सब बर्णर को लेंगे जाद हम रगड के ने ही सेंगे हलका हलका घिसने से साफ हो जाएगा अब यहां पर हम एक कपड़ा लिए हैं सुती का थोडा भींगा लिए यह पर पोच एंगे एक बार देखें किस तरह साफो रहा हैं इस बरस लेकर के अच्छे से साफ करेंगे चारो तरप बरनर को जितना अच्छा आएगा अगर चुला अच्छा रहता है तो खाना बनाने का मन बहुत ही करता है और चुला अगदम गंदा रहता है तो खाना बनाने का मन ने करता है चाहे घर अच्छा रहे चाहे ने रहे तेकिन चुला अच्छा रहना चाहिए जिसमें हम लोग खाना बनाते हुँ ठीक रहना चाहिए, देखें यहाँ पर हम बर्नर को हम सब रगड़ रगड़ के धो लिए हैं, देखें किस तरह गंदा भी निकला है कितना, देखें, अब यहाँ पर हम बर्नर को हम अरब बर साप पानी से धो लेंगे, और आप लोग को दिखाते हैं किस तरह बर्नर मेरा चमक का गिया है देखे किस तर Uganda चमक का गिया है पहले जैस कैसा था आपको सर हो गया है कि तना लाइट कर रहा है देखिए रम बर्नर के दोज होने के बाद एक सुखा कपड़ा लेंगे सुखा कपड़ा से पोचने से और चमाक आएगा गेस चुला में देखें किस तरह चमाक रहा है और अगदम हम सिंपल तरीका से गेस चुला को हम साप किये हैं और एक बार साप करने के बाद गिला कपड़ा से पोचने के बाद फिर से सुखा कपड़ा पोचने से और चमाक आता है हम यहाँ पर सुखा कपड इसे करते हैं इस में से कभी-कभी जाम हो जाता है तो नहीं हो पता है इसी लेगे इस चालू रहता है तो फिर हम लोग बนद नहीं कर पाते हैं अब यहाँ पर हम एक दवा जो लिये हैं, वो दवा का नोखिला से हम साप करेंगे, बहुत ही अच्छी तरह से साप हो जाएगा, अब यहाँ पर हम साधा कपड़ा एक बिचा के दिखाते हैं कितना कचड़ा निकलता है, यहाँ पर इवला जो है दवा का नोखिला अगदम अ हो जाता है कभी-कभी कचड़ा फसा हुआ रहाता है तो चालू भी नियुए हो Oh और बंद भी नी हो पाता है इस्ट जाता है कित श Alright लेंगे इसी तरह हम सब में साप कर लेंगे वह हो थी काम का चीज्ट है इसपार हो जाता तो नाली बढ़ी में फेख देते हैं तो एक दिन हम ऐसे करके देखे तो बहुत रिइस अच्छा साफ हुआ बहुत रिदे ल्गे लगा इस तरह करके है यही वाला कचड़ा से हम लोगों गेस कम ज्यादा कर्च होता है अब देखे कितना अच्छा साफ हो गया है कितना किलीनिंग दिख रहा है कितना सुन्दर हो गया है मेरा गेस चुला अब यहां पर देखे यह सब में कितना चमा का रहा है मेरा गेस चुला का बहुत ही अच् पानी रहेगा तो फिर से ज़्यादा खर्च हो जाएगा इसलिए अच्छा सी पोच लेंगे सुखा कपड़ा से इसी तरह सा बर्नर को हम पोच के तयार कर लेंगे देखे किस तरह चमका गया है बर्नर का पहले कैसा था आप कैसा हो गया है हम सब बर्नर को लगाने के बाद जो हम इस्टेंट को रखे हैं साइड में उनको भी हम थोड़ा सा साप कर लेंगे जो पानी बचा है उसी में हम थोड़ा सा इस तरह करके भिंगा लेंगे चारो तरफ इस्टेंट भी साप रहने से अच्छा दिखता है चुला और इस्टेंट और कितना गंदा निकल रहा है कि यहां पर हम इस्टेन को भी घीस लिए हैं और कितना गंदा निकला देखे पानी में इसे में भी बहुत सारा गंदा रहता है देखे कितना पानी गंदा निकला अब अच्छा से हम धो लिए हैं धोने के बाद हम सुका कपड़ा से इसको भी हम पोच लेंगे जीससे पानी ने रहना चाहिए सब हम अच्छा सी पोच लेंगे आप पोचने के का बद हम अम दिस में अच्छा है जोटा साback काश्व करने के बाद मेरा सपट किजेगा सपट करने से हम आगे बढ़ेंगे और नहीं तो नहीं बढ़ पाएंगे जरूर आप लोग सपट किजेगा बहुत ही उमीद के साथ हम छोटा-छोटा जो हम घर में काम करते वही वाला हम आप लोग के पास सेर करेंगे